तो राम राम मेरे से भाइयों को। तो भाई आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसी गाड़ी के बारे में जिसकी मतलब डिमांड है ना इतनी ज़्यादा दिन पर दिन बढ़ रही है कि लोग इसे लेने के लिए एक तरीके से तरस भी रहे हैं, क्योंकि इसमें वेटिंग भी बहुत ज़्यादा हो चुकी है। और आखिरकार क्यों ये जो एसयूवी है इतनी वैल्यू फॉर मनी जो है मानी जाती है, आज भी इसको लोग लेने के लिए तरस रहे हैं। क्योंकि देखो जो मेन है ना, जो सबसे ज़्यादा वेटिंग कराता है वो है ब्रेजा का L X I C N G variant, और एल एक्स आई भी वेरियंट है, ये तो हमारे पास सी एन जी है, बट इसकी ना आज भी बहुत ज़्यादा डिमांड है। लोग इसको लेने के लिए मतलब बोलते हैं कि हाँ भाई प्राइस रेंज के हिसाब से, हर चीज़ के हिसाब से ये गाड़ी बेस्ट है। अब यार आज इसी के बारे में बात करने वाले हैं, आखिरकार क्यों ये गाड़ी इतनी ज़्यादा बिक रही है, क्यों इसको लेने के लिए लोग तरस रहे हैं। तो यार आप लोग भी जितने मेरे भाई न्यू देख रहे हो, पुराने देख रहे हो, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अगर आप लोग मन बना रहे हो ब्रेजा को लेने का, तो यार मेरे पास ब्रेजा काफ़ी टाइम से है, तो मैं भी आप लोगों को कुछ ना कुछ जो है शेयर करूँगा और बताऊँगा कि क्यों इसको आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करना, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। अब देखो फ्रंट से आप लोग देखोगे ना इसकी लुक, भाई एक एसयूवी वाली फील आती है देखते ही, और है भी भाई। अगर आप लोग देखोगे ना कितनी प्यारी इसकी लुक है इस ब्रेजा की। देखो एक तो लुक अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी भी आप लोगों को पता है चार स्टार रेटेड है, है ना, और ऊपर से फीचर्स भी काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। टायर साइज़ भी भाई इसका जो है 16 इंच का आपको मिलता है कंपनी से, बेस ही मॉडल का, टॉप मॉडल का भी बेस मॉडल का सेम इसमें टायर साइज़ आपको मिलता है। और साइड लुक भी देख सकते हो भाई कितनी अच्छी इसकी साइड लुक भी है। ऐसा नहीं है कि आपको ये गाड़ी कहीं से भी डिसअपॉइंट करेगी लुक के मामले में। और मैंने थोड़ा सा पीछे का जो मिरर थोड़ा ब्लैक करा रखा है, मतलब फिफ्टी परसेंट। उसके बाद गाड़ी की पीछे से लुक और ज़्यादा इनहेंस हो गई है। बेसी मॉडल में आपको इसमें शार्क फिन एंटीना मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और बेसी वेरिएंट से आपको जो है देखो बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं। और ये रिफ्लेक्टर मैंने आफ्टर मार्केट लगाया है, जो जो आफ्टर मार्केट है वो भी मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगा, ऐसी बात नहीं है। ये जो डोर हैंडल है ये भी मैंने आफ्टर मार्केट लगाया, क्योंकि बेस वेरिएंट में बहुत चीज़ें नहीं आती है। अब यार इसके प्राइस की भी बात करेंगे तो वीडियो को जो है ना पूरा देखना, स्किप मत करना। कुछ कुछ मैंने एसेसरीज में लगवाई है। और अगर आप लोगों को पूरा एक एक्सपीरियंस जो भी होता है ना, एक मतलब ऑनरशिप रिव्यू, अगर आपको पूरा वीडियो जानना है आपको कि भाई आप शेयर करो आपको गाड़ी अभी तक कैसी लगी, तो भाई कमेंट करके बता देना, उसके लिए भी एक पूरा वीडियो बना देंगे। अब देखो हमने जो है आर्मरेस्ट लगवाया है आफ्टर मार्केट से, जो कि काफ़ी ज़्यादा एक तरीके यूज़फुल होता है भाई, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। इसके अंदर स्पेस भी आप लोग जो भी सामान रखना चाहते हैं वो भी रख सकते हो। और देख सकते हो पीछे से इंटीरियर कुछ ऐसा है। अभी इसके इंटीरियर की भी बात कर लेते हैं। जैसे आप लोग डोर पर देखोगे भाई चारों मिरर के कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं बेसी वेरिएंट से कंपनी की तरफ से, जो कि ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात है। और स्टेयरिंग भाई ये मत सोचना कंपनी से आता है lxi में, ये हमने बाहर से लगाया है। और वैसे स्टेयरिंग इसमें बिल्कुल नॉर्मल आता है। देखो इस गाड़ी की बात करें ना, जो ऑन रोड प्राइस है भाई साढ़े दस ग्यारह लाख के आसपास है। हर कहीं ना कहीं सिटी जो भी है ना अपने स्टेट के अकॉर्डिंग आपको पड़ता है ऑन रोड प्राइस भी।
अब इसमें क्या है, देखो ये वैल्यू फॉर मनी क्यों माना जाता है। एक तो देखो भाई इसमें डेढ़ सौ सीसी का इंजन है जो कि हर एक गाड़ी में नहीं मिलता है इस प्राइस रेंज के हिसाब से। अब देखो हमारा जो है ये अपना सीएनजी वेरिएंट है, इसीलिए हमें साढ़े दस जो है ग्यारह के पड़ रहा है। बाकी पेट्रोल वेरिएंट भी आप लोग देख सकते हो, अस्सी से एक लाख रुपये घटा दो उसी हिसाब का जो है इसका पेट्रोल वेरिएंट है। अब देखो हमने सीएनजी वेरिएंट इसलिए लिया क्योंकि फ्यूचरिस्टिक है एक तरीके से, आप उसको डायरेक्ट जो है सीएनजी पे स्टार्ट कर सकते हो। और lxi का सीएनजी वेरिएंट है उसमें बहुत ज़्यादा वेटिंग है, आप लोगों को पता भी होगा जिन भाइयों ने बुक करा है। और ये जो वेरिएंट माना जाता है lxi, इसमें क्या है ना भाई, आप सिर्फ अगर पचास हज़ार रुपये भी लगा रहे हो ना, आपकी गाड़ी फिर भी एक बढ़िया जो है मॉडिफाई हो जाएगी। देखो सिर्फ आपको जो है इसमें स्टीरियो लगवाना पड़ेगा, छोटा मोटा आपका जो काम है वो कराना है देखो चलाने के लिए। बाकी अगर आपने मोटा मोटा एक से डेढ़ लाख रुपए लगा देना, ये गाड़ी आपकी चौदह से पंद्रह जो इसका टॉप एंड वेरिएंट है उसके हिसाब से भी तगड़ी बन जाएगी मॉडिफाई होके। तो सोचो भाई अगर आप इसका बेस वेरिएंट लेते हो तो कितना ज़्यादा आपका फ़ायदा होता है, क्योंकि बेस वेरिएंट लेके आप इसको टॉप से भी ज़्यादा ऊपर मॉडिफाई करा सकते हो सिर्फ एक से डेढ़ लाख रुपए में। और अगर आप लोग देखोगे काफ़ी बार ऐसा होता है कि कंपनी आपको बोलती है हम सब कुछ आपको लगा के दे देंगे, पर वो बहुत ज़्यादा उधर आपको पता है कॉस्टली पड़ता है। तो भाई यही है देखो इस गाड़ी की खासियत कि इसका लुक, इसकी चार स्टार रेटिंग, इसके फीचर्स भी अच्छे हैं, इसकी माइलेज भाई मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, मेरी वीडियोस भी डल चुकी है चैनल पे सीएनजी वेरिएंट की जो है माइलेज क्या है वो भी भाई माइलेज भी काफ़ी अच्छा देता है। हाईवे पे अट्ठाईस तीस का, लोकल में बाईस से तेईस का माइलेज दे देती है आराम से। और बाकी ये जो सारी चीज़ें हैं जो जो एक्स्ट्रा इसमें आपको दिख रहा है डैशबोर्ड किट वगैरह जो भी है भाई, ये मत सोचना बेस वेरिएंट में ही आता है, आपको बिल्कुल नॉर्मल आएगा। अगर आपको फुल वीडियो चाहिए भाई एक ऑनरशिप रिव्यू का तो आप लोग कमेंट करके हमें बता देना, हम पूरी इस ब्रेजा का एक ऑनरशिप रिव्यू आपको शेयर कर देंगे। और ये इसी वजह से ज़्यादा डिमांड में सेल्स में कि भाई आपको पता है वैल्यू फॉर मनी है, इतने प्राइस रेंज के हिसाब से ऐसा इंजन, ऐसी बिल्ड क्वालिटी, ऐसी लुक नहीं मिलती है। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और आप लोग कमेंट करके ये ज़रूर बताना कि भाई आप लोग क्या ब्रेजा को लेना चाहते हो, कितने मेरे भाई सोच रहे ब्रेजा को लेने का जो है मन बना रहे हैं, तो कमेंट करके ज़रूर से बता देना। बस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।